iQOO बहुत ही जल्दी इंडिया में अपने एक न्यू डिवाइस को लॉन्च करने वाला है, जिसका नाम है iQOO Neo 7। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि iQOO के Neo 7 में आपको क्या specification देखने को मिल सकता है और ये इंडिया में कब लॉन्च होगा और इसका प्राइस क्या हो सकता है। तो सारी जानकारी इस वीडियो में देखने को मिलेगी। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी डिज़ाइन की। दोस्तों इसमें आपको Neo 6 की तरह ही डिज़ाइन देखने को मिलेगा, सिर्फ इसमें आपको कैमरा का जो Realme 6, जो Realme Neo 6 में कैमरा का कटआउट था वो इस बार इसमें थोड़ा सा इम्प्रूव देखने को मिल सकता है Neo 7 में। तो डिज़ाइन वाइज काफ़ी अच्छा फ़ोन होने वाला है। वहीं बात कर लेते हैं इस फ़ोन के परफॉर्मेंस की। तो इस फ़ोन में आपको डायमेंसिटी 9000 प्लस प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि अराउंड एक मिलियन से ज़्यादा स्कोर जाता है। इसको अगर हम कंपेयर करें तो स्नैपड्रैगन के एट प्लस जेन वन से कंपेयर कर सकते हो और ये प्रोसेसर फोर नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर रहेगा। तो performance wise iQOO Neo 7 काफ़ी क्लियर होने वाला है। वहीं बात कर लेते हैं इस फ़ोन की डिस्प्ले की। डिस्प्ले में भी आपको काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा iQOO Neo 6 से Neo 7 पे। यहाँ पे आपको 6.7 इंच का full H D plus P OLED 120 high refresh rate के साथ स्क्रीन देखने को मिलेगा। तो स्क्रीन वाइज काफ़ी अच्छा फ़ोन होने वाला है। तो डिस्प्ले आपको इस फ़ोन का कंप्लीट देखने को मिलेगा, वही पंच होल के साथ इसका डिस्प्ले आने वाला है। और बात कर लेते हैं इसकी सेल्फी की। इसमें आपको 16 मेगा का सेल्फी कैमरा कंफर्म देखने को मिलेगा। तो अगर आपको एक बेस्ट डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए तब भी आप इस फ़ोन का वेट कर सकते हो। वहीं बात कर लेते हैं इस फ़ोन की चार्जिंग टेक्नोलॉजी और रैम वेरिएंट की। तो ये आपको तीन वेरिएंट में देखने को मिलेगा। पहला eight one twenty eight G B और जो दूसरा एट दो सौ छप्पन जी बी और जो थर्ड ट्वेल्व प्लस दो सौ छप्पन जी बी वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। वहीं बात कर लेते हैं इसकी चार्जिंग टेक्नोलॉजी की। तो इस फ़ोन में आपको 120 वोल्ट का चार्जर देखने को मिलेगा बॉक्स में, तो काफ़ी अच्छा होने वाला है ये फ़ोन। और वहीं बात कर लेते हैं इस फ़ोन की बैटरी की। तो इसमें आपको four thousand eight hundred M H का बैटरी देखने को मिलेगा। तो 120 वोल्ट चार्जर के साथ four thousand eight hundred M H battery काफ़ी अच्छा काम करेगा। वहीं इसमें जो आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है वो काफ़ी बैटरी एफिशिएंस प्रोसेसर है, तो बैटरी के मामले में तगड़ा फ़ोन होने वाला है। तो बस यही था, यही सब specification अभी निकल के आए हैं। ये फ़ोन चाइना में लॉन्च हो गया है, इंडिया में आपको अराउंड एक से दो महीने के अंदर इंडिया मार्केट में देखने को मिल जाएगा। 2023 से पहले ही आपको इंडिया मार्केट में इस फ़ोन का एंट्री बहुत जल्दी होने वाला है। और वहीं बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। दोस्तों इसका प्राइस मैं आपको बिल्कुल हंड्रेड एंड टेन परसेंटेज बता दूँ, थर्टी यानी तीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार के बीच में इसका प्राइस होने वाला है। तो इस प्राइस रेंज में किलर फ़ोन होने वाला है। अगर आप लोग आईक्यू का इस फ़ोन का वेट कर रहे हैं तो आप लोग इस फ़ोन का वेट करें, क्योंकि धमाकेदार फ़ोन होने वाला है। और अगर आप लोगों को इस फ़ोन से रिलेटेड अभी भी कोई जानकारी चाहिए तो आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, मैं कोशिश करूँगा आपका रिप्लाई करने की। तो बस यही था, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। और आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं।